जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे एक बार फिर से मंथली करंट अफेयर को। आज मई मंथ 2024 के कंप्लीट करंट अफेयर को हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके साथ ही quiz, weekly one liner question भी आप हमारी एप्लीकेशन के थ्रू चेक कर सकते हैं। आज कंप्लीट मई 2024 का करंट अफेयर हम डिस्कस करेंगे। ये करंट अफेयर आपके डिफरेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आपके banking exam, SSC, defence, railway, all state government exam, जितने भी हिमाचल के या सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम रहते हैं उसमें करंट अफेयर का सबसे ज्यादा रोल रहता है, तो उन सभी के लिए ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें national, international, economic, sports, science and technology, जो लेटेस्ट कोई न्यूज़ है, कोई कॉन्फ्रेंसेज हैं, या फिर जो भी हमारे एक्स्ट्रा क्वेश्चन बचते हैं मिसलेनियस के, उन सभी को आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे। सो मई 2024 का कंप्लीट करंट अफेयर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ज्यादा जानकारी के लिए आप W W dot vijaypath education dot com के ऊपर आप विजिट कर सकते हैं। वहां से आप अपने लिए मंथली, डेली या वीकली करंट अफेयर की क्विज या एमसीक्यू आप ट्राई कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। सबसे पहला क्वेश्चन है, हंसदेव अरण्य अभियान में उनके प्रयासों के लिए एशिया से 2024 गोल्डमैन पुरस्कार किसने जीता है? हाल ही में एशिया के 2024 गोल्डमैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है आलोक शुक्ला जी को। तो इसमें आपको हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड करवा दी जाएगी हमारी एप्लीकेशन के थ्रू। और इसमें नीचे क्वेश्चन के साथ साथ इसमें डिटेल भी दी गई है, वहां से आप अगर कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बनता है तो आप उसको भी नोट डाउन कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, भारत 2025 बीडब्ल्यूएफ विश्व जूनियर चैंपियनशिप की मेजबानी किस शहर में करेगा? तो 2025 बीडब्ल्यूएफ विश्व जूनियर चैंपियनशिप की मेजबानी भारत के गुवाहाटी में की जाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2008 के बाद, 2008 के बाद पहली बार भारत में इस चैंपियनशिप की मेजबानी जो है वो की जाएगी। सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। ये बैडमिंटन से रिलेटेड चैंपियनशिप रहेगी। नेक्स्ट है, दुबई के उस हवाई अड्डे का नाम क्या है जहां के विश्व के सबसे बड़े, देखिए वर्ल्ड लेवल का क्वेश्चन है, विश्व के सबसे बड़े टर्मिनल का निर्माण कार्य शुरू हो गया है? तो उसका नाम है अल मकतूम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये विश्व का सबसे बड़े टर्मिनल के निर्माण कार्य में सिद्ध हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्ल्ड लेवल का क्वेश्चन रहेगा, विश्व का सबसे बड़ा टर्मिनल जो है ये बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2024 में नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? तो हाल ही में मई 2024 में नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में वाइस एडमिरल कृष्णा स्वामीनाथन जी ने ये पदभार ग्रहण किया है। ये वर्तमान में नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में इन्होंने पदभार ग्रहण किया और इन्होंने जुलाई 1987 में भारतीय नौसेना को, भारतीय नौसेना में जो है वो इनको शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, भारत के उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ द्वारा कॉर्पोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर वीना मोदी जी को सम्मानित किया गया है। मोदी इंटरप्राइजेज के के मोदी ग्रुप की अध्यक्ष हैं, उनके एमडी हैं डॉक्टर वीना मोदी जी को। इनको जो है वो भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ जी द्वारा कॉर्पोरेटिव सामाजिक उत्तरदायित्व के क्षेत्र में सबसे उत्कृष्ट योगदान के लिए इनको ये अवार्ड हाल ही में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट के अनुसार 2030 तक भारत के सेवा निर्यात का अनुमानित मूल्य क्या है? 2030 तक भारत में कुल 800 बिलियन डॉलर तक जो है वो सेवा निर्यात का मूल्य जो है वो निर्धारित किया गया है, जो हाल ही में रिपोर्ट गोल्डमैन सैक्स की आई है उसके अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय लॉजिस्टिक और सप्लाई चेन कंपनी डेल्हीवरी, आपने इसका नाम सुना ही है, डेल्हीवरी ने 100% महिला नेतृत्व वाला हब कहां पर शुरू किया है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे ही यूनिक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपने डिलीवरी का नाम सुना होगा, ये जो है वो आपको पार्सल जो है वो पहुंचाए जाते हैं इस कंपनी के द्वारा। तो डिलीवरी ने राजस्थान के सीकर में 100% महिलाओं के नेतृत्व वाला केंद्र शुरू किया है, यानी कि वहां पे मुख्य रूप से जो कर्मचारी हैं उसमें कौन होंगे, सिर्फ और सिर्फ महिला कर्मचारी वहां पे होंगी। तो ये है सीकर राजस्थान में, और ये भारत का पहला ऐसा लॉजिस्टिक बन गया है जहां पे सिर्फ और सिर्फ महिला कर्मचारियों द्वारा ही इसको संचालित किया जाता है। और ये महिला सशक्त महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए ये जो है वो इसको स्टार्ट किया गया है। इसके अलावा हरियाणा और मुंबई के अन्य स्थानों पर भी इसको जो है वो स्टार्ट किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसी तरीके के यूनिक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अध्ययन में उपयोग किए गए किस चंद्र ऑर्बिट के रडार डेटा से पता चलता है कि चंद्रमा के ध्रुवीय क्रेटर में अपेक्षा से अधिक उपसतह जल बर्फ हो सकती है? तो ये हाल ही में किस किसके द्वारा पता चला है कि चंद्रमा के ऊपर जो उसकी उपसतह है वहां पे बर्फ जो है वो हो सकती है? तो L R O, lunar reconnaissance orbiter, L R O जो है इसके द्वारा जो है वो पता लगाया जा सकता है और ये जो है वो नासा के द्वारा ये अध्ययन किया गया है। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने चक्रव्यूह द एस्केप रूम नामक एक परियोजना शुरू की है? एस्केप रूम, चक्रव्यूह द एस्केप रूम इंपॉर्टेंट है और ये स्टार्ट की गई है H S N C B और इसका फुल फॉर्म जो है वो है हरियाणा राज्य narcotics control bureau. Important question है, हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा जो है ये परियोजना स्टार्ट की गई है क्योंकि ये मुख्य रूप से एंटी ड्रग के लिए जो है वो काम करता है। ठीक है, इसमें सारी चीजें जो है वो समझाई जाती हैं कि किस तरीके से एक व्यक्ति जो है वो ड्रग के चक्कर में एक चक्रव्यूह में फंस जाता है, वहां से निकलना जो है वो मुश्किल होता है। तो इसमें सारी जो है वो चीज़ें बताई गई हैं कि किस तरीके से आप वहां पे इसका जो है वो इस एप्लीकेशन का या इस योजना का आप यूज़ कर सकते हैं, ताकि अगर आप चक्रव्यूह में फंस गए हैं, भूल भुलैया में अगर फंस गए हैं तो आपको किस तरीके से वहां से निकलना है। और इसका जो पहला कार्यात्मक स्मार्ट क्लासरूम जो है वो लॉन्च किया गया था डीएवी पब्लिक स्कूल अंबाला में। ठीक है, इसकी वहां पे जो है वो शुरुआत की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना, चक्रव्यूह द एस्केप रूम हरियाणा आ, सरकार की जो है वो एक मुख्य योजना है एंटी ड्रग सिस्टम के लिए। नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर विभाग के जो प्रोफेसर थे डॉक्टर मोहम्मद रिहान, इनको जो है वो हाल ही में राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान के नए महानिदेशक या अध्यक्ष के रूप में जो है वो इनको ये कमांड दी गई है। इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी। और जितने भी मई महीने में महानिदेशक एमडी या सीईओ बनाए गए हैं, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से रहेंगे। नेक्स्ट है, इंडस पब्लिक स्कूल के छात्रों ने all India open multi sports roller basketball प्रतियोगिता में कौन सा स्थान हासिल किया है? तो ये है प्रथम स्थान। हरियाणा कैथल्स इंडस पब्लिक स्कूल के ये छात्र हैं जिन्होंने all India open multi sports roller basketball प्रतियोगिता में भाग लिया था। लगभग देश की 12 टीमों ने भाग लिया और इसमें जो है वो हरियाणा के स्कूल ने सभी टीमों को हराते हुए पहला स्थान जो है वो हासिल किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ ने हाल ही में किसे ग्रैंड मास्टर की उपाधि से सम्मानित किया है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे रहेगा। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ ने हाल ही में किसे ग्रैंड मास्टर की उपाधि से सम्मानित किया है? तो रमेश बाबू, वैशाली रमेश बाबू को जो है वो इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उद्योग तथा आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग डीपीआईआईटी जिसको कहा जाता है, में निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए, नियुक्तियों से रिलेटेड, अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो बार-बार आपसे पूछे जाते हैं। तो प्रतिभा सिंह आईआरएस हैं ये, ठीक है, <clears throat> ये इंडियन रेवेन्यू सर्विस जो है वो इनका एग्जाम जो है वो हुआ था। तो जैसे आईपीएस है वैसे आईआरएस होते हैं, ठीक है। तो प्रतिमा सिंह जी को जो है वो डीपीआईआईटी के निर्देशक के रूप में जो है वो नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के footballer football club Saint Germain ने ओलंपिक लियोनिस के खिलाफ एएस मोनाको की 3-2 से हार के बाद अपना रिकॉर्ड बारहवां लीग एक खिताब हासिल किया है? तो वो देश है फ्रांस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ठीक है, आप डिटेल जो है वो यहाँ पे पढ़ सकते हैं। ये जितने भी हमारे ऑल इंडिया लेवल के एग्जाम रहते हैं उसमें इस तरीके के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। ज़्यादातर जो भी आजकल हमारे SSC के, Defence के, रेलवे के जितने भी एग्जाम अब ऑनलाइन हो रहे हैं, ठीक है, जो आपके प्लस टू बेस्ड एग्जाम हैं या ग्रेजुएशन बेस्ड एग्जाम है, उन सभी में इसी तरीके के यूनिक क्वेश्चन जो है वो बार बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, कौन सा देश यूपीआई जैसी तत्काल भुगतान प्रणाली विकसित करने के लिए एनपीसीआई इंटरनेशनल के साथ साझेदारी कर रहा है। आपको पता होगा एनपीसीआई जो है वो भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम है और इंडिया एक ऐसा देश है जहां पे सबसे ज्यादा ट्रांजैक्शन जो है वो यूपीआई या आप बोल सकते हैं कि ऑनलाइन तरीके से जो है वो होती हैं। और 2019 के बाद, कोरोना काल के बाद इंडिया पहला ऐसा देश बना है जहां पे यूपीआई जो है वो सबसे ज्यादा यूज किया जाता है एनपीसीआई के अंडर। तो एनपीसीआई के साथ अभी हाल ही में साझेदारी की है नामीबिया देश ने, जहां पे उन, उनके द्वारा कहा गया कि जो हमारा बैंक ऑफ नामीबिया है उसको जो है वो, अ, साझेदारी जो है वो की जाए एनपीसीआई के द्वारा, ताकि हम यूपीआई सुविधा को जो है वो यहाँ पे अपने देश में एक्टिव कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, जिम्बाब्वे के धन संकट को दूर करने के लिए शुरू की गई मुद्रा का नाम क्या है? तो जिंग। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जिम्बाब्वे ने, अ, जैसे जिस तरीके से कुछ समय पहले जो है वो, अ, श्रीलंका में भी धन संकट आया था, तो अब जो है वो जिम्बाब्वे में धन संकट आया। उन्होंने संकट को दूर करने के लिए जो है वो जेड आई जी, ठीक है, Z I G Zimbabwe gold इसको कहा जाता है, जिम्बाब्वे गोल्ड, ये जो है वो लॉन्च किया है ताकि वो कुछ समय के लिए जो है वो धन संकट को जो है वो अपने देश से हटा सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, मानवीय संकट के बीच अफगानिस्तान को विश्व बैंक से कितनी सहायता हाल ही में मिली है? तो 84 मिलियन अमेरिकी डॉलर जो है वो वर्ल्ड बैंक के द्वारा अफगानिस्तान को ये सहायता जो है वो की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2024 के लिए भारत में सकल वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी का जो संग्रह था वो कितना था? तो, अ, 2.10 लाख करोड़ रुपीस जो है वो ये अप्रैल 2024 में भारत के लिए जो है वो जीएसटी संग्रह था। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट है, अ, हाल ही में जो है वो 77 की एज में अमेरिका के उपन्यासकार और पटकथा लेखक जिनका नाम है पॉल ऑस्टर, उनका जो है वो हाल ही में निधन हो गया है। कुछ ऐसी कृतियां उनके द्वारा लिखी गई थी, the new, the New York trilogy, the book of illusions, ठीक है, ऐसी कुछ पुस्तकें लिखी गई थी जिनके राइटर थे पॉल ऑस्टर। उनकी हाल ही में जो है वो डेथ हो गई है। अमेरिका के ये रहने वाले थे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की फॉर्म में आपसे ये जो है वो क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2024 में 4 साल के लिए प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण एसएटी जिसको कहा जाता है कि पीठासीन अधिकारी के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो पी एस दिनेश कुमार जी को। ये वित्त मंत्रालय ने कर्नाटक उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश और पूर्व मुख्य न्यायाधीश ये रहे हैं पी एस दिनेश कुमार। इनको चार साल की अवधि के लिए जो है वो सैट में, ठीक है, पीठासीन अधिकारी जो है वो नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, तमन्ना नरवाल ने 2024 में Indo Nepal international arm boxing championship में भारत के लिए जो है वो गोल्ड मेडल जो है वो जीता है। और ये जो है वो हरियाणा के जो है वो तमन्ना नरवाल जी जो है वो हरियाणा के रहने वाली हैं, ठीक है। तो इस तरीके के स्पोर्ट्स के क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछे जा सकते हैं और उसके साथ साथ ऐसे ही यूनिक लेवल के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। ऐसे नहीं कि जो क्वेश्चन ज़्यादा आपके ट्रेंडिंग में है, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है, ठीक है, वो आपके एग्जाम में होगा नहीं। अब डे बाय डे जो है वो आपका लेवल टफ होता जा रहा है, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन विभाग ने पौधारोपण करने वाली सामाजिक संस्थाओं में से किस जिले को हरा भरा और प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए आवेदन मांगे हैं? देखिए ये है चरखी दादरी, ठीक है, चरखी दादरी जिला है, उसको हरा भरा व प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए वन विभाग ने पौधारोपण करने के लिए सामाजिक संस्थाओं से आवेदन मांगे हैं। ये जिला है चरखी दादरी, ये आपका पड़ता है डिस्ट सॉरी स्टेट हरियाणा में, ठीक है। चरखी दादरी जो है वो हरियाणा में ये पड़ता है और आप ये ध्यान रखेंगे, आपके सामने फोटो भी दिया गया है, वन विभाग हरियाणा। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ समय पहले हरियाणा ने एक मुहिम चलाई थी जिसमें अगर कोई पेड़ अगर 70 साल से अगर उसकी आयु जो है वो अगर ज्यादा है, 70 प्लस अगर एज है, तो उस पेड़ को जो है वो पेंशन भी लगाई गई थी, जो संस्था के थ्रू जिसको हैंडल किया जाता था उसको प्रॉपर पानी या जो भी उसकी नीड है एक प्लांट की, अगर उसको वो फुलफिल करते हैं तो उनको पेंशन जो है वो हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा स्टार्ट की गई थी कुछ समय पहले। तो वैसे ही पौधों पौधारोपण करने वाली सामाजिक संस्थाओं में से जो है वो उसको हरा भरा बनाने के लिए, प्रदूषण मुक्त करने के लिए जो है वो सामाजिक संस्थाओं से जो है वो आवेदन पत्र जो है वो मांगे गए हैं। उस जिले का नाम है चरखी दादरी, जो कि हरियाणा राज्य में जो है वो पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, गौरव स्कूल रोहेड़ा के पूर्व छात्र राम मेहर जगलान दक्षिण अफ्रीका में वर्ल्ड चैंपियनशिप गेम्स में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के रहने वाले हैं और दक्षिण अफ्रीका में वर्ल्ड चैंपियनशिप गेम्स में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। इन्होंने पानीपत में हुई पैरा राष्ट्रीय खेलों में 100 मीटर रेस में हा इन्होंने हिस्सा लिया था और उसमें इनको जो है वो कांस्य पदक जो है वो मिला था। इंपॉर्टेंट है, ये दक्षिण अफ्रीका में जो है वो 18 से 30 मई तक जो है ये चैंपियनशिप होगी, वहां पे अपनी हिस्सेदारी जो है वो वहां पे बताएंगे। नेक्स्ट है, हरियाणा में नई कक्षाओं में आने वाले 15,000 विद्यार्थियों को क्या वितरित किया जाएगा? तो टैबलेट वितरित किया जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप कमेंट करके जरूर बताएं एट प्रेजेंट टाइम हरियाणा के नए मुख्यमंत्री कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? तो 8 मई को पूरे वर्ल्ड में रेड क्रॉस डे जो है वो मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, आप इसकी बेसिक डिटेल जो है वो यहाँ पे समझ सकते हैं। ये मेडिकल असिस्टेंस भी हमें जो है वो प्रोवाइड करवाता है। नेक्स्ट, हाल ही में कपड़ा मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय जूट बोर्ड के सचिव निर्देशक स्तर पर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये हैं भूषण सिंह जी, भारतीय रेलवे यातायात सेवा के अधिकारी हैं शशि भूषण जी। इनको जो है वो कपड़ा मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय जूट बोर्ड के सचिव के रूप में जो है वो नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, लुप्त प्राय ग्रेटर एजुकेट स्टॉर्क और उसके आर्द्रभूमि आवास के संरक्षण प्रयासों के लिए व्हिटली गोल्ड अवार्ड 2024 हाल ही में दिया गया है डॉक्टर पूर्णिमा देवी वर्मन को। इंपॉर्टेंट है, लंदन में इनको जो है ये अवार्ड जो है वो मिला है और उसके साथ साथ 1 लाख पाउंड का भी नगद पुरस्कार जो है वो इनको दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2024 में अपनी निर्माणाधीन सौर परियोजनाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंकों के एक संघ से <clears throat> अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड द्वारा प्राप्त वित्त की राशि कितनी है? तो ये राशि जो है वो रहेगी 400 मिलियन डॉलर की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, छियालीसवीं अंटार्कटिक संधि परामर्शदात्री बैठक ATCM 46। देखिए इंपॉर्टेंट है, यूनिक सा नाम है ATCM 46। ये एक बैठक है और पर्यावरण संरक्षण समिति की 26वीं बैठक CEP 26 ये कहाँ पे आयोजित की जाएगी? तो कोची केरल में जो है वो इसकी आयोजित, इसकी जो बैठक है वो आयोजित की गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी की भारतीय सहयोगी को लगातार पांचवें वर्ष शीर्ष नियोजकता के रूप में मान्यता दी गई है? तो उसका नाम है फिलिप मॉरिस इंटरनेशनल PMI। ये कंपनी है जिसको लगातार पांचवें वर्ष के लिए जो है वो नियोक्ता के रूप में सदस्यता जो है वो उसकी, उसकी मान्यता जो है वो वैलिड रखी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बहत्तर वर्ष की आयु में विनय वीर जी का निधन हो गया, ये किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो पत्रकारिता से ये संबंधित थे। ये प्रसिद्ध पत्रकार, प्रकाशक और डेली हिंदी मिलाप के संपादक थे विनय वीर जी। इनका हाल ही में जो है वो निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी एक्सप्रेस ने किस भारतीय शहर में अपने लगभग 10 लाख वर्ग फुट के परिसर का उद्घाटन किया है, जो कंपनी द्वारा अब तक खोला गया सबसे बड़ा परिसर है? तो अमेरिकन एक्सप्रेस जो कंपनी है जिसने भारत में अपना नया परिसर ओपन किया है और ये खोला गया है गुरुग्राम में, जो कि कंपनी का सबसे बड़ा स्पोर्ट जो है वो रहेगा। ये गुरुग्राम के सेक्टर 74 ए में जो है वो स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले के विश्वविद्यालय के युवा एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम विभाग के तीन दिवसीय कला उत्सव कार्यशाला का आयोजन किया गया? तो कुरुक्षेत्र, ठीक है, हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले के विश्वविद्यालय के युवा तथा सांस्कृतिक कार्यक्रम विभाग ने तीन दिवसीय कला उत्सव कार्यक्रम का आयोजन जो है वो किया। एक वर्कशॉप जो थी वो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के द्वारा जो थी वो लगाई गई थी। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में पाँच स्कूलों में स्टेम लैब बनाई गई है? तो ये अंबाला के, हरियाणा के अंबाला में जो है वो बनाई गई है। ठीक है, इसमें स्कूलों के नाम जो है वो दिए गए हैं और ये जो है वो स्टेट गवर्नमेंट की जो है वो स्कीम है जिसके तहत स्कूलों में जो है वो स्टेम लैब जो है वो बनाई गई है, स्टेम लैब लैब जो है वो बनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, हाल ही में हरियाणा की पारुल ने मुंबई में आयोजित राष्ट्रीय हैंडबॉल प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता है? तो उनको दिया गया है कांस्य पदक। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट कबड्डी से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो राज्य स्तरीय जूनियर कबड्डी प्रतियोगिता में किस जिले की पुरुष की टीम जो है वो प्रथम रही? तो सोनीपत की टीम जो है वो प्रथम रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राज्य ने नक्षत्र सभा खगोल पर्यटन अभियान शुरू किया है, तो किस राज्य ने स्टार्ट किया है नक्षत्र सभा खगोल पर्यटन अभियान? ये स्टार्ट किया है उत्तराखंड के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी जो है वो यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर रहेगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदह मई को कान फिल्म महोत्सव के उद्घाटन समारोह में मानद पाल्मे डी और पुरस्कार किसे सम्मानित किया जाएगा? मेरिल स्ट्रीप को। ये वर्ल्ड लेवल का आपका क्वेश्चन रहेगा, इंटरनेशनल करंट अफेयर का आपके लिए क्वेश्चन रहने वाला है। नेक्स्ट है, भारत नाइजीरिया संयुक्त व्यापार समिति का दूसरा सत्र किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो ये आयोजित किया जाएगा अबूजा में। ये आपका नाइजीरिया जो देश है वहाँ का एक शहर है अबूजा, वहाँ पे जो है वो इसको आयोजित किया जाएगा ताकि भारत और नाइजीरिया में जो है वो व्यापार को जो है वो बढ़ावा मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2024 में सोलोमेन द्वीप समूह का नया प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो जेरीमिया मानेले, जेरीमिया मानेले को जो है वो प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2024 में जम्मू कश्मीर के लिए भारत की ग्रैपलिंग कमेटी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सानिया कादरी को। ठीक है, सानिया कादरी को जो है वो विशेष रूप से जम्मू और कश्मीर क्षेत्र के लिए भारत की ग्रैपलिंग कमेटी का अध्यक्ष जो है वो नियुक्त किया गया है। और ये जो है वो रिलेटेड है एक कुश्ती संघ से। ठीक है, कुश्ती से ये रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौजूदा लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान कितने देशों के प्रतिनिधियों ने चुनाव आगंतुक कार्यक्रम में भाग लिया? तो कुल जो है वो 23 देशों के प्रतिनिधियों द्वारा जो है वो इसमें भाग लिया गया है। हाल ही में वर्तमान में जो है वो अभी भारत में इलेक्शन भी हुए हैं। ठीक है, 4 तारीख को रिजल्ट आएगा तो उसमें जो है वो भारत की एक नई सरकार जो है वो हमें देखने को मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का सबसे पुराना साक्ष्य प्रदान करने वाली चट्टान कहां पर मिली है? तो ग्रीनलैंड में, ग्रीनलैंड में मिली है, क्योंकि आप सभी जानते हैं साइंस में आपने पढ़ा है कि अर्थ जो है वो एक मैग्नेटिक की तरह जो है वो बिहेव करती है, तो उस तरीके की एक चट्टान जो है वो आ, मिली है ग्रीनलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, जीएसटीएटी जीएसटी एटी अपीलीय न्यायाधिकरण के अध्यक्ष के रूप में अभी हाल ही में मई 2024 में संजय कुमार मिश्रा जी को अध्यक्ष जो है वो बनाया गया है। जीएसटी एटी के मुख्य अध्यक्ष जो है वो संजय कुमार मिश्रा जी रहेंगे। नेक्स्ट है, करनाल क्रिकेट एसोसिएशन की ओर से राणा ब्रदर एकेडमी में आयोजित क्रिकेट प्रतियोगिता में कबीर टीम ने कितने रनों से मैच जीता था? तो ये देखिए, ये आपका एक बेसिक लोकल लेवल का क्वेश्चन भी है, लेकिन जब आप अगर आपने अगर पेपर में देखा हो, जो ऑल इंडिया लेवल के क्वेश्चन आते हैं तो कुछ इसी तरीके के क्वेश्चन आते हैं जो थोड़े से यूनिक लेवल के हों। आप अगर पुराने अगर पेपर अगर आपने करंट अफेयर अगर आपने पुराने पेपर देखे उसमें अगर करंट अफेयर अगर आप चेक करेंगे तो उसमें जो अगर आपका थर्टी अगर मार्क्स अगर क्वेश्चन उसके करंट अफेयर के आते हैं तो उसमें से टेन टू ट्वेल्व क्वेश्चन जो है वो आपके इतने डीप लेवल पे पूछे होंगे, जो ग्राउंड लेवल पे, चाहे वो आपका हिमाचल के अंडर किसी डिस्ट्रिक्ट में या किसी <clears throat> जोनल लेवल पे अगर कोई एक बात की गई होगी जो उस पूरे स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहा है तो उस तरीके का क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है। तो 123 रनों से जो था वो मैच जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिंगानुपात में जिला करनाल प्रदेश में कौन से स्थान पे पहुँचा है? आंसर इसमें दे दिया गया है, चौथे स्थान पर यह जो है वो पहुँच गया है। नेक्स्ट है, किस भारतीय शहर के अम, अमेरिकन एक्सप्रेस ने, ये भी हमने क्वेश्चन डिस्कस कर लिया, ये आपका रिपीटेड क्वेश्चन है। गुरुग्राम में सबसे बड़ा इनका जो है वो परिसर ओपन किया गया है अमेरिकन एक्सप्रेस का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने प्रथम गल्फ यूथ गेम्स एमिरेटस 2024 में पदक तालिका में शीर्ष स्थान हासिल किया? तो ये है यूएई, संयुक्त अरब अमीरात, इनको जो है वो पहला स्थान ये मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, 2024 यूनेस्को गिलमेर केनो विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार के रूप में फिलिस्तीनी पत्रकार को जो है वो विजेता के रूप में घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएसएल 2023-24 सीजन में मुंबई सिटी एफसी ने किस क्लब को हराकर आईएसएल कप जीता? तो मोहन बागान सुपर जाइंट। ये फुटबॉल से रिलेटेड क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। तो मुंबई सिटी फुटबॉल क्लब ने जो है वो हराया है मो, मोहन बागान सुपर जाइंट को और आईएसएल कप जो है वो अपने नाम हासिल किया है। अगला क्वेश्चन रहेगा, नेपाल जिस जिस मुद्रा नोट को पेश करने की योजना बना रहा है उसकी राशि क्या है जिसमें भारतीय क्षेत्रों लिपुलेख, लिम्पियाथुरा और काला पानी का मानचित्र शामिल होगा? तो वो है सौ रुपए का नोट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए नेपाल ने अभी हाल ही में नया सौ रुपए का नोट जो है वो छापने की घोषणा की है और जिसमें काला पानी का चित्र होगा, लिपुलेख का होगा, लिपियाधुरा का चित्र जो है वो उसमें जो है वो दिया गया है। नेपाल के जो प्रधानमंत्री हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड की अध्यक्षता में जो है वो ये निर्णय जो है वो लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे गहरा ब्लू होल जिसका नाम तामजा ब्लू होल है, ये किस देश में खोजा गया है? तो मैक्सिको में खोजा गया है। ब्लू होल जो है ये पानी के अंदर है, तो ये जो मैक्सिको के चतुमल खाड़ी में जो है ये स्थित है और ये दुनिया का जो है वो सबसे गहरा ब्लू होल माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, तीन सेट के रोमांचक टाई ब्रेकर में आर्यना सबालेंका को हराकर मैड्रिड ओपन का खिताब किसने जीता है? तो ईगा स्वियाटेक के द्वारा ये अवार्ड जीता गया है। नेक्स्ट, हाल ही में आईपीएल जो है वो खत्म हुए हैं। आईपीएल इतिहास में डेढ़ सौ कैच लेने वाले पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो महेंद्र सिंह धोनी, जिनके सबसे ज्यादा फैन जो हैं वो रहते हैं। चेन्नई सुपर किंग के ये पूर्व कप्तान भी रह चुके हैं। इन्होंने एक आ, कड़ी उपलब्धि जो है वो हासिल की है और आईपीएल के इतिहास में डेढ़ सौ कैच लेने वाले पहले विकेट कीपर जो है वो बन गए हैं। और पंजाब के बल्लेबाज जितेश शर्मा का कैच जो है वो इन्होंने लिया था लास्ट, तो उसके साथ साथ जो है वो ये डेढ़ सौ कैच लेने वाले विकेट कीपर जो है वो बन गए हैं। नेक्स्ट, इसमें आप ये देख सकते हैं कि इस लिस्ट में धोनी के बिल्कुल करीबी जो है वो दिनेश कार्तिक हैं, जिन्होंने 141 कैच लिए हैं। रिद्धिमान साहा ने 119 कैच जो है वो लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के अमेरिका के आगामी टी ट्वेंटी विश्व कप में आईसीसी मैच रेफरी के रूप में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करेगा? तो जवागल श्री श्रीनाथ। आईसीसी ने एक जून से यूएसए और वेस्ट इंडिया में होने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप के पहले दौर के लिए अंपायरों और मैच रेफरी सहित 26 मैच अधिकारियों की सूची की घोषणा की है, जिन्हों जिनमें से टी ट्वेंटी विश्व कप में भारतीय प्रतिनिधियों के अंपायर नितिन मेनन और जय रामन मदन गोपाल के साथ साथ आईसीसी मैच रेफरी जवागल श्रीनाथ भी शामिल हैं। आपने इनको जो है वो काफी बार जो है वो मैचों में देखा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है आज के इस मई मंथ की करंट अफेयर की क्लास का। यूक्रेन का प्रतिनिधित्व करने वाले विश्व के सबसे पहले एआई राजनयिक का नाम क्या है? विक्टोरिया शी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूक्रेन का जो है वो एक एआई टूल आप इसको जो है वो मान सकते हैं। वैसे ही अगर गूगल के टूल की बात करें, सबसे पहले आपने जो है वो गूगल असिस्टेंट का नाम सुना होगा, आपके फ़ोन में भी वो चलता है, ठीक है। गूगल असिस्टेंट के बाद जो है वो उसको मॉडिफाई करके गूगल बार्ड के रूप में उसको बनाया गया। अब गूगल बार्ड जो है वही आपका गूगल जेमिनी के रूप में जो है वो चेंज कर दिया गया है। अगर आप अपना स्मार्टफोन अगर यूज़ करते हैं तो अब गूगल असिस्टेंट की जगह जो है वो गूगल जेमिनी आप यूज़ कर सकते हैं एज ए आई टूल। वैसे ही को पायलट जो है वो आपका माइक्रोसॉफ्ट का एआई टूल है। आपने चैट जीपीटी का नाम सुना होगा, वो भी वर्ल्ड लेवल के ऊपर जो है वो एक एआई टूल है जिसका सबसे ज्यादा यूज किया जाता है। इसके बाद हमारे कुछ वन लाइनर क्वेश्चन रहते हैं, तो जो भी क्वेश्चन अभी हमने एमसीक्यू की फॉर्म में डिस्कस किए वही आपके वन लाइनर क्वेश्चन में आपके पास यहाँ पे रहेंगे। ये आपके हमने टोटल एमसीक्यू में लगभग 50 प्लस क्वेश्चन हमने डिस्कस किए, तो ये सारे क्वेश्चन आपके वन लाइनर की फॉर्म में वही हैं। अगर आप वन लाइनर की फॉर्म में अपना करंट अफेयर अगर आप पक्का करना चाहते हैं तो आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके जो है वो इसको आप देख सकते हैं। अगर आपको एमसीक्यू सेशन से करंट अफेयर पक्का करना है जिसमें आपको एक्स्ट्रा डिटेल मिलती है, या फिर अगर आपको वन लाइनर की फॉर्म में अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो आप वन लाइनर की फॉर्म में भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ जो है वो आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी Vijaypath Education एप्लीकेशन में। वहां पे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, लॉगिन करने के बाद आप करंट अफेयर के सेक्शन में जाएंगे, वहां पे आप इस पीडीएफ को जो है वो इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। मंथ वाइज और वीकली एंड डेली आपको वहां पे करंट अफेयर की पीडीएफ जो है वो आपको मिल जाती हैं। इसके साथ साथ इसी पीडीएफ में आपको हिंदी और इंग्लिश का भी करंट अफेयर आपको मिलता है। पहले हमने हिंदी सेक्शन के बात की, अब जो है वो यही सेम क्वेश्चन आपकी इंग्लिश लैंग्वेज में भी आपके लिए प्रोवाइड करवाए गए हैं ताकि आपकी तैयारी में जो है वो कोई कमी ना रह पाए। तो आप हिंदी या इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में अगर आप इस पीडीएफ को लेना चाहते हैं तो आप एप्लीकेशन जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। जल्दी ही हिमाचल के मई महीने की करंट अफेयर की वीडियो भी आपको जल्दी ही देखने को मिलेगी। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। जय हिंद, जय भारत।